नमस्कार दोस्तों आप सभी के एक बाद फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मम्मा एंड बेवी पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके गर में पहले बच्चे के वजन को बढ़ाने के उपाई के बारे में तरीके के बा आपको पता चल जाता है कि आपके बच्चे का वजन कम है तो अपने डॉक्टर के संपर्ग में रहिए और वजन कम है तो मैं आपको तरीके बता रही हूं कि आपको क्या करना है तो देखिए आपको अपने खाने में iron, protein, calcium, magnesium, fiber, folic acid और DHA की मात्रा को बढ़ाना होगा इसस आपके सरीर में केवल सूजन आती है ठीक है तो ज्यादा नमक और ज्यादा मीठा ना खाएं बागी अब आपको क्या-क्या खाना है जिससे कि आपके बच्चे का वजन बढ़ेगा तो सबसे पहला है दूद दूद पीने से आपको protein और calcium मिल जाता है इसके अलावा भी आप में क्या बात सामने आई है कि गर्वती महिला को रोजाना कम से कम आदा लीटर दूद पीना चाहिए अगर आप इससे जादा पी सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है इससे आपके बच्चे का बजन बहुत ही तेजी से बढ़ेगा और वैसे भी दूद को संपून आहर कह तो इससे आपको सारे ही पोस्तत्urdum मिल जाते हैं तो और होड़ी हूरा को प्रोटिन मिल जाता है इसके अलाबा की सरेढ़ अच्छे बैडियुक्तिरीया को लेक्टिक बैक्टिरी आटेरिया होता है जो कि आपके बच्चे के लिए बहुत जरूरी ही आपके बिच्टी बे गैलसियम और प्रोटीन तो मिली जाता है जो कि आपके बच्चे के विकास में काफी जादा मदद करता है बहुत सा लोगों को लगता है कि दई नहीं खाना चाहिए तो दोस्तों देखिए दई खाने से आपको आपके बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं पहुचता है बलकि दोस्तों इससे आपको फाइदा होता है लेकिन ध्यान अखिए कि ठंडे दही ना खाएं फ्री से निकाला होगा दही ना खाएं ड़ी को नार्मल कर लें उसके बाद बहुत जदा गर्मी है तो हल्का फुलका ठंडा दही आप खा सकते हो लेकिन नॉर्मल दही खाने की कोशिस करें और रोजाना आप एक कटोरी दही खाईए इसके अलाबा आप दही से बने वे चाज का और रायता का सेवन भी कर सकती हैं दही की लसी बना के ले सकते हैं जैसे बहुत चाहिए हैं लेकिन यह कुझा में चाहिता है नहीं दोस्तो पनीर क क्या दोस्तोर दोस्तों पनीर की जो बढ़ना सकते हैं या फिर आप सारोस्ट करके खा सकते हो पनीड से क्याल से आप च्लश्यम और प्रोटीन मिल जाता है है इसके अलाबा वी भूश्वें सारे जोसे समिल जाता है हमेंसे उपलुप दढ़ित रहता है दोस्तो राब जयुक्त नहीं जाता है जिस्टे कि आपने अपने बच्चे चरीब में अर्ण। कमी को पूरा कर सकती हैं कि इसमिपल सा नाम उसमें ऩम करें तक चमन गी डाल लोगे झाल चॉज जय से हम ऑप अपने खाने में रोजन एक कटोड़ी दाल को सामिल करें इससे लेब दोस्ता chant जैसे की चना मतर को तो यह इसे चना मटर शौंळ राजमा यह सब भी तान में आप इसको जरूर खाएं क्योंकि इससे आपको फोलीक एसीड बहुत सारे विटामिन फाइबर प्रोटीन आइरन मिल जाता है जो कि आपके बच्चे के वजन को तेजी से बढ़ाने में काफी जादा मदद करता है इसके अलाबा जो नेक्ष्ट है वह अंकुरित आहार दो अंकुरित चना या फिर मुंग भी खाना है इसके बाद जो नेक्स्ट है वह अगर आपको वेजेटेरियन है तो आपको जरूर खाना चाहिए क्योंकि जो लोग मासाहारी होते हैं मतलब कि जो लोग अन्ड़ कहते हैं मास मचली खाते हैं उनके शरीर में प्रोटीन कमी नही जाती है तो उसको प्षोया करने के लिए आप सोया बेन खा सकते हैं क्योंकि स्माल कर सकती है डोस्तों इसके अलाबा आका अपने खाने में पालक सामिल करना चाहिए क्योंकि पालक फोलिक एसिट का बहुती बड़ा स्रोत होता है यह आपके बच्चे के दिमाग की विकास के लिए बहुत जरूरी होता है और पालक से आपके बच्चे को नीडल ट्यूब दोस्त नहीं होता है यानि कि आपके बच्चे को तंत्री का तंत्री से संबंदित प्रॉल्म नहीं होत जो कि आपके बच्चे के विकास के लिए बहुत ज़रूरी होता है तो अपने खाने में ब्रोकली को सामिल करें इसके लाबा दोस्तों जिस मौसम में जो भी ग्रीन वेज़िटेबल आता है उसको खाना चाहिए क्योंकि इससे आपको बहुत सारे पोसततों मिलते हैं जो कि अलाव आपको ख्टेफल कुंगर सी करता है कि अगर आपको आडयन वाली चीजे खा कर रहो ना तो उसको आपके शरीर में खीचिने में काफी मदद करता है तो आपके बच्चे के सरीर में और और की कमी नहीं रहती है क्योंकि आपको πता यह कि войn कितना जरूरी है ऌशेतale आइए की वज़ें से बहुत साइब बोगों कि इवाजन दिक्कत आती है आम आपको वासारी बीमार्यों से बचाती है इसलिए आके सरी में आइडन को अफसोसित करता है इसलिए खटे फल को अपने खाने में जरूर सामिल करें इसके अलाबा दोस्तों मार्केट में जो भी फल आपको मिलता है आपको वह सभी खाना चाहिए कुछ फल को छोड़ के जैसे कि आपका अननास हो गया पपीता हो गया और आपको अं आपको बताया है कि आपको बादाम खाना है तो आपको क्या करना है कि रात में पाने में बादाम को डाल के रख दीजिए सुबह उटके छिलका उतार के खालो इससे आपके बच्चे को बजन बहुत तेजी से बढ़ता है आपके बच्चे का दिमांग बहुत अच्छे से व बहुत जड़ूरी है इसके अलाबा जूस लिए सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट बात पानी तो आपको पानी भरपुर मात्रा में पीना है क्योंकि पानी की कमी की वज़े से बहुत दिकते हो जाती हैं तो कम से कम 10-12 गलास पानी पीजिए ताकि आपके बचे का विकास अच्छे से हो क्योंकि आपके पानी के थाली में पानी की कमी हो जाएगी तो इससे समय से पहले होना आपके बचे का वजन हो соп music होना आपके बचे कर ठीक से ना गूंना यह सारी प्रॉलम्स हो जाती है इसलिए पानी अच्छी मातरा में पीए यह कुछ खानी पीने की चीज़े हो गई इसके अलावा जो भी पोस्त तत्वों से भरपूर चीज़े ना वो सब खाईए और कोसिस करें कि आप भरपूर मातरा में आराम करें आठ घंटे की निन जरूर लें द तो आको टेंशन बिल्कुल भी ने लेना है क्योंकि टेंशन लेने से एक तो कही बार आप कुछ भी खा लेते हूं या अफिर आप नहीं खाते हो और टेंशन लेने से आपके सारी में बहुत सारे ह्मोंस रिलीज होते हैं जो कि अर्चे तक पोँच जाते हैं जिस वज़े कि आपके बच्चे को भी टेंशन हो जाता है और टेंशन में आपको पता ही है कि सरीर का विकास अच्छे से नहीं होता है इसलिए टेंशन बिलकुल ना ले और खुश रहने की कोशिज करें इसके अलाबा एक्सरसाइज करें तहलें और थोड़ा बहुत एक्टिव जरूर रह करेंगी तो इससे भी आपके बच्चे के वजन पर असर पड़ता है तो इन चीजों को फोलो करना इन सब इसी जों को खाना वांकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और मैं मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक्यी सो माच नमस्ते कर दो